असलाम लेकों विल्केम बैक तो दॉंसरी डॉट को मैं नेम इस पॉलक नक्षी और मैं गोर्स में दी असेंशन टेनिंग में इस टूटोरियल में मैं आपको बताऊंगी डॉकुमेंट टाइप डेफिनेशन दीटीडी यह हमें क्या करता है यह हमें यह इस पर आपटाइप गॉट बनाने की जादा देता है एक्जैनल में किता कि अमारी कोई डाया नाया इंकसिस्टन्साली में देख दॉन रूम यह वह प्रॉपर रहे इस वन दो कॉंट्र जय पर आपनेशन दिखनेट और पर इंड बेर प्रिच्ट करता है किदर कॉन सा ग यह रहोनों चाहिए, रहोनों चाहिए, तो इनक्लूट करने देता है, शेम्न फाइल को भी एक्सेल और कुमेंट को भी, रहले टेव सिंपल टूरीज पर नो पावर्फॉल यह एसाल तो है लिखना लेकिन पावर्फॉल नहीं है इसका फाइदा इतना नहीं है, यानि Markup, Declarations, Defined Document, DDD के इसके से Elements आप स्पेसिफाइ कर सकते हो, इसके स्पेसिफाइ कर सकते हो, Entities आप स्पेसिफाइ कर सकते हो, Emotations कर सकते हो, Processing Instructions कर सकते हो, Commands कर सकते हो, Parameter and Entity, Reference कर सकते हो, Format के Angle Bracket, X-Line, Doc, Type, आगे Name जो भी आपने इसका नाम देना है, Like अगर आपने देना है, At Last, जो भी आपने देना है, Keyword उसके करेंगे, Document Type, Definition उसके करेंगे, फिर ये Bracket, ये Bracket, और Angle Bracket, Declare करना है, अगर Element नेम, Content Specification, Empty Content, Empty Content, Element Has No Chained Element, Any Other Element Has No Content Constraint, अगर Element Content है, Specified Element, Mixed Content है, तो One Container Element में, Character Data Mixed होगे, अगर हम इसको देखें तो Names, Content Specification, Empty है तो Container No Child, ये सेम वही चीज़ा, अगर इसकी ग्रेंपल देखें तो Element, Miscellaneous, Any इनी कोई भी होगा, इसको दूल अप्ला है, नहीं होता है, अगर Empty है तो कोई भी नहीं होगा, PC Data है तो सारे Correctors होगे, जोट बोल डेखें को, Element City Title ये Artist होगा, अगर Devailing है तो Hows, अपार्टवर इस तरह डालेंगे, Element Title है तो Old का और Subtitle और Data का Combinations है, अगर Element DDT का सपेचिल एक Question Mark का क्या मतलब है, या तो Zero होगा या एक Element होगा, Plus का क्या मतलब है, एक होगा या एक से ज्यादा होगा, और Staric का बीज़र कोई भी नहीं होगा या उससे ज्यादा होगा, और Element Letter A, Question Mark डाल दोगी तो आगे इसका मतलब है, Zero और One of the Elements, B या तो B बीज़र स्टारीक है तो इसका क्या मतलब है, Zero और More of the Elements, C प्लस है तो B और One and More of the Elements, Attributes कैसे DTD में किये जाते हैं, जैसे Add List का keyword, Element Name, Attribute Name, Type और Default Declaration आएगी, अगर Attribute Types देखते हैं तो String है, होग सकती है, Enumerated तो Tokenized, Indicated C data से String होती है, और List of Values सकती है, Enumerated होते है, Tokenized तो Useful Ideas, Add List Package Data CDD है, अगर इसके Default Attributes Required, इसके Default Attributes Required, Implied यह हमारे होते है, Present and Optional, यह Fixed Yes or No के लिए, को इससारा तर्वेली फिक्स करने के लिए, Default Value to Use for Default, अगर इसके Default Attributes Required, Implied यह हमारे होते है, इसके Default Attributes Required and Implied के लिए, अगर तो Fixed है तो Yes, इसके Default Attributes Required, इसके Default Attributes Required, इसके Default Attributes Required and Implied